दिए हुए द्विघात समीकरण में से सबसे पहले sum of roots alpha plus beta minus b by a का मान निकालेंगे और alpha beta c by a का मान निकालेंगे, जो कि माइनस तीन बटा पाँच आ रहा है। अब देखते हैं हमारा सवाल क्या है। सवाल है कि alpha square plus beta square का मान निकालना है। हम लोग जानते हैं alpha square plus beta square होता है अल्फ़ा प्लस बीटा का whole square minus twice alpha beta. ये फॉर्मूला लिखने पे हमें अल्फ़ा प्लस बीटा और अल्फ़ा बीटा के रूप में आ जा रहा है। अल्फ़ा प्लस बीटा का मान बैठा लिया जाए और अल्फ़ा बीटा का मान बैठा लिया जाए। मान बैठाने के बाद सरलीकरण कर लीजिए। सरलीकरण सिंपल कैलकुलेशन होता है, प्लस माइनस करके अंत में इसका आंसर आ जाएगा आपको। तो चलिए देख लेते हैं इसका आंसर कितना आया। तो अंततः सरलीकरण करने के बाद इसका आंसर आ गया thirty four by twenty five. तो इस तरह से sum of roots और product of roots का सवाल को सॉल्व किया जाता है। सबसे पहले sum of roots मैंने अल्फ़ा प्लस बीटा जो कि फॉर्मूला है minus b by a, b और ए का मान बिठा लीजिए, और alpha beta product of root होता है सी बाई ए, सी और ए का मान बिठा लीजिए, जिसमें ए बी सी क्रमशः एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट, एक्स का कॉफिशिएंट और अंत वाला में कांस्टेंट टर्म सी है। धन्यवाद।